कोरोना वाइरस हमारे देश में जैसे अपना आतंग फैला रहा है उसे देख कर तो लगता है कि अगर इस पर चल से जल दंकुष नहीं लगाया गया तो ये भारत की हालत भी चीन और इटली जैसी कर सकता है और इसके साफ साफ लक्षन भी हम देख सकते हैं देश में कोरोना वाइरस से संक्रमित एक डॉक्टर की मौध हो चुकी है जिसका नाम शत्रगंद पंजवानी बताया जा रहा है और डॉक्टर शत्रगंद के तीन बेटे हैं जो औस्ट्रेलिया में होने के कारण तीनों बेटे अपने पिता के अंत्म समय में पिता का दर्शन नहीं कर पाए और विडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये ही उन्होंने अपने पिता के आखरी पार तर्शन किये डॉक्टर शत्रगंद पंजवानी पिछले दिनों कोरोना पॉजिटिव पाए गये थे जिसके बाद उनका इलाज पहले गोकुलदास में और उसके बाद चल रहा था और फिर उन्हें अर्विंदो में शिफ्ट किया गया था और इलाज के दौरान गुरुवार सुभा उनकी मौत हो गई थी साथ ही इन दौर में कोरोना वारस का संक्रमन काफी तेजी से फैलने लगा है राज में कोरोना को फैलने से रोकने के रिए सरकार की योड़ से कई कदम उठाए जा रहे हैं निउस टेस्ट